हेलो दोस्तों, welcome to DSD cars. और आज के वीडियो में भाई बात करेंगे Kia Sonet के बारे में। तो जैसा कि आप सब जानते हैं, रोज़ वीडियो आप देख रहे हैं कि Kia Sonet और सेल्टोस में कुछ चेंजेस किए गए हैं, नया लोगो दिया गया है, कौन से वेरिएंट में क्या-क्या चेंजेस किए गए हैं वो न्यूज़ में भी आ चुका है, हम लोगों ने भी कई बार बताया है, लेकिन एक खिचड़ी सी बनी हुई है, बहुत ज़्यादा लोगों को क्लियरिटी नहीं है कि कौन से वेरिएंट में क्या चेंज हुआ है। और सबसे ज़्यादा खिचड़ी है HTK+ की, क्योंकि हर आदमी सोच रहा है कि HTK+ का जो 1.2 पेट्रोल इंजन के साथ में वेरिएंट आता है उसमें भी सारे चेंजेस उनको मिलने वाले हैं। यहाँ तक कि कई भाई कमेंट करते हैं कि क्या HTK+ 1.2 petrol engine वाले वेरिएंट में सनरूफ मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो आज का वीडियो इसीलिए बनाया है ताकि कुछ भाइयों की मदद हो सके और उनको एक क्लियरिटी मिल सके कि HTK+ में कौन से वेरिएंट में क्या चेंज आपको मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो वो सारी डिटेल आज के वीडियो में बात करने वाले हैं। तो HTK+ सबसे पहले आपको बता दूं कि HTK+ में आपको तीन वेरिएंट्स मिलते हैं। 1.2 लीटर पेट्रोल के साथ में जो वेरिएंट आता है, दूसरा HTK+ turbo IMT और तीसरा HTK+ 1.5 डीजल। तो ये तीन वेरिएंट्स HTK+ में आपको मिलते हैं और इनमें से केवल दो वेरिएंट्स में ही जो चेंजेस हैं वो आपको मिलेंगे, यानी कि HTK+ turbo IMT और दूसरा HTK+ 1.5 डीजल। 1.2 लीटर पेट्रोल के साथ में जो वेरिएंट आता है उसमें आपको कोई भी चेंज नहीं देखने को मिलेगा। वो वेरिएंट जैसा पहले आता था वैसा ही आपको मिलेगा। बॉडी कलर में डोर हैंडल्स मिलेंगे, क्रोम फिनिश वहां पे आपको नहीं दिखेगी और रिमोट से आप गाड़ी को स्टार्ट स्टॉप नहीं कर पाएंगे और ना ही आपको सनरूफ मिलेगी। तो नए लोगों के अलावा तो वहां पे कोई चेंज आपको देखने को नहीं मिलेगा। ये रसलेन का जो डिटेल है उनकी साइट पे वो आप लोगों के सामने है कि जो चेंजेस है वो HTK+ और ब्रैकेट में 1.0 लिखा हुआ है। और किया के ब्रोचर की अगर मैं बात करूं तो वो भी आप देख सकते हैं कि ऊपर स्मार्ट स्ट्रीम जी 1.25 MT जरूर लिखा है, लेकिन जब डिटेल में हम पढ़ते पढ़ते नीचे आते हैं तो सबसे नीचे वाली दो लाइनों में जो कुछ लिखा है वो IMT variant के लिए है या फिर डीजल वेरिएंट के लिए है। तो इससे आप क्लियर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 1.2 लीटर पेट्रोल के साथ में जो इंजन, जो वेरिएंट आपको मिलता है उसमें कोई भी चेंज नहीं किया गया है। जो भी फीचर्स ऐड ऑन हुए हैं वो केवल IMT और डीजल वेरिएंट में ही हुए हैं। तो आप कंफ्यूज ना हो। बहुत सारे भाई कमेंट करते रहते हैं कि 1.2 में क्या चेंज है, नहीं है, तो शायद उन भाइयों को आज के वीडियो से थोड़ी बहुत जो शांति है वो मिल जाएगी और कुछ ना कुछ उनकी हेल्प ज़रूर होगी और आगे से उनको ये क्लियर हो जाएगा कि HTK में क्या चेंज हुआ है या नहीं हुआ है, तो वो क्लियरिटी उनको मिल सकती है। टर्बो आईएमटी में सनरूफ आपको मिलेगी, क्रोम डोर हैंडल्स मिलेंगे और जो इंजन को स्टार्ट स्टॉप आप कर सकते हैं रिमोट से वो मिलेगा। और अगर मैं HTK plus diesel variant की बात करूं तो वहां पे आपको क्रोम डोर हैंडल्स मिलेंगे, रिमोट से आप गाड़ी को स्टार्ट स्टॉप कर सकते हैं, लेकिन सनरूफ आपको डीजल वाले HTK plus variant में भी नहीं मिलेगी। सनरूफ केवल आपको टर्बो आईएमटी वेरिएंट में ही मिलेगी HTK plus में। तो यही था आज का वीडियो, हो सकता है आप लोगों के कुछ काम आ जाए ये जानकारी। तो अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मुझे अपना सपोर्ट देते रहना। वीडियो को एंड तक देखने के लिए thank you दोस्तों।